वो दारिंग विलास की ड्यूटी पोर्च से आगे अंदरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ रहा था। स्याह पेंट कोट, सुर्ख टाई में मलबूस, सलीके से बाल बनाए, सांवली रंगत, जाज़िब नज़र नकूश और मुनासिब कद काट लिए वो अनिल यूसुफ था। दरान मलिक का निजी मौन कम दोस्त ज़्यादा। दरान ने कभी उस पर पाबंदी नहीं लगाई थी कि वो यूँ पेशेवराना पीए की तरह कोट पैंट में मलबूस रहे, लेकिन उसे ये सब अच्छा लगता था। भले वो उस दुनिया में दारान मलिक के सबसे ज़्यादा करीब उसका जिगरी दोस्त था, लेकिन वो दुनिया वालों की नज़र में फ़क़त पीए था। सुपरस्टार दारांग मलिक का पीए अनिल यूसुफ। ड्यूटी से दो जीने चढ़कर हल्के भूरे रंग की लकड़ी का दो पट वाला गेट अंदर की तरफ दारांग विलास के हॉल की राहदारी में खुलता था। उस चंद कदम की गैलरी जिसके दाएं बाएं दीवारों पर बेशकीमत पेंटिंग्स लटक रही थीं, उनमें से गुजरकर आगे सामने ही बड़े से हॉल नुमा कमरे में दीदा ज़ेब सोफे और काउच रखे गए थे। उस हॉल की एक मुकम्मल दीवार शीशे की थी जो बाहर नीले समंदर को मुकम्मल नज़ारा बख्शती थी। हल्के नीले रंग के पर्दे बड़ी नफासत से उस दीवार से उठते हुए बाहर समंदर के मंजर को एक दिल आवेज़ सुनहरी की तरह पेश करते थे। उसी हॉल की दूसरी दीवार पर बहुत बड़ी स्मार्ट टीवी स्क्रीन नस्ब थी। अनिल ने सीने पर कदम जमाए चंद सेकंड अंदरूनी दरवाजे के आगे खड़े होकर अपनी कलाई पर बंधी घड़ी पर वक्त देखा। सुबह के दस बज रहे थे। उसने कलाई घुमाई और हाथ नीचे किया। इस जदीद दौर में भी घड़ी बांधने की आदत उसमें दारंग मलिक से ही मुंतकिल हुई थी। कहीं ना कहीं वो खुद दारंग का बहुत बड़ा मदाह था। सुपरस्टार दारिंग की कलाई पर बंधी बेशकीमत पॉकेट फ्लेपी को देखकर उससे कितने ही मदाह कलाई पर घड़ी बांधने लगे थे। अनिल अब दरवाज़ा खोलकर हॉल में दाखिल हो चुका था। पुरवकार अंदाज में कदम बढ़ाता वो अब हॉल की वस्त में खड़ा रोज़ेन की तलाश में निगाहें घुमा रहा था, जब उसे दाईं तरफ खाने के कमरे में वो खाने की मेज़ के पास नजर आई। दारंग विलास के मकीन इस वक्त नाश्ते की मेज़ पर मौजूद थे और हमेशा की तरह उनमें दारान मौजूद नहीं था। बहुत बड़े खाने की मेज़ पर एक तरफ असवंत मलिक बैठे थे और दूसरी तरफ रूबी और बुरहान बैठा था। रोज़ीन उन्हें नाश्ता पेश कर रही थी। अनिल ने कदम उसी तरफ बढ़ा दिए। उसका दारिंग विलास में आना मामूल था, इसे वो बिला तकल्लुफ़ आगे बढ़ा।
Hello, good morning.
मोदिब लहजे में हल्की सी मुस्कान के साथ सब पर निगाह दौड़ाई। वो लोग पहले ही उसकी तरफ मुतवज्जा हो चुके थे। वक्त असवंत मलिक ने मुस्कुराहट के साथ सर हिलाकर उसकी आमद का खैर मुकदम किया। अनिल ने रोज़ेन की तरफ जैसे ही देखा तो वो समझ गई उसे दारान को अनिल के आने की इतला देनी है। वो सर असबात में हिलाती दारान के कमरे की तरफ बढ़ी। रोज़ेन के पीछे ही अनिल ने भी कदम वापस हॉल की तरफ बढ़ाए।
अनिल, कहाँ जा रहे हो? Come join us.
असफंद मलिक की आवाज़ अकब से सुनाई दी। अनिल ने रुख मोड़ा। वो शीशे के बने मेज़ पर कोने टिकाए शाइस्तगी से टोस्ट चबा रहे थे।
नहीं सर, थैंक यू.
मोतबाना लहजे में इनकार किया। असफंद मलिक से मुस्कुराहट का तबादला किया और इससे पहले कि कदम वापसी के लिए उठा था, बुरहान की दरश्त और लहजे में कहे गए जुमले पर कदम फिर से थमे।
भाई, जब बॉस में इतना नखरा है तो फिर पीए पर भी तो कुछ असर होगा। वो कहाँ हमारे साथ वक्त गुजारना चाहेगा।
बुरहान के लबों पर इस्तिहज़ाइया मुस्कुराहट थी। कंधे उचकाए हमेशा की तरह तंज़िया जुमला उछाला। असफंद मलिक ने गुस्से से लब भींचते हुए बुरहान की तरफ देखा।
बुरहान।
आंखों में तनबीह करते उसे घूरा। अनिल ने चेहरे पर ज़ब्त के आसार को छुपाया।
नहीं सर, कोई नखरा नहीं, एक्चुअली अभी नाश्ता किया है तो इसलिए मना कर दिया।
अनिल ने ज़बरदस्ती मुस्कुराहट लबों पर सजाए जवाब दिया। रूबी जो तब से खामोश तमाशाई बनी बैठी थी, कन अखियों से एक निगाह असफंद मलिक पर डालकर गोया हुई।
वेल, नखरा नहीं है, लेकिन न न न झूठ बोलना कोई तुमसे सीखे।
रूबी ने नाक भींचे तंज़िया लहजे में मायनी खेज़ जुमला अदा किया। अनिल ने नासमझी में एक नज़र असफंद मलिक की तरफ देखा जब रूबी को घूर रहे थे।
जी मैं कुछ समझा नहीं।
अनिल ने पेशानी पर शिकन बढ़ाए रूबी की तरफ सवालिया देखा।
अनिल, आई थिंक दारान अभी सो रहा है, तुम वेट कर लो कुछ देर।
असफंद मलिक ने मुज़्तरब अंदाज से बात को घुमाने की कोशिश की।
जी बेहतर।
अनिल ने मोतबाना सर झुकाया, कदम मोड़े। अनिल वन सेकंड, कहाँ जा रहे हो? मुझे बात करनी है तुमसे। रूबी ने असफंद मलिक के घूरने को यकसर नज़रअंदाज करते हुए अनिल को रोका।
जी मैम।
वो फ़ौरन मोअद्दब लहजे में कहता हुआ रुका। वो पूरी तरह रूबी की तरफ मुतवज्जह हुआ। रूबी हाथ में पकड़े चम्मच को हवा में चलाती आंखों को मज़ीद सिकोड़ रही थी। अनिल, तुमने कल कहा कि दौरान की चाइना के लिए फ़्लाइट है, राइट? रूबी ने आबरू चढ़ाए तंज़िया लहजे में इस्तफ़सार किया।
जी।
अनिल ने आंखें सुकेड़े नासमझी से असफंद मलिक की तरफ देखा।
रूबी, ख़त्म करो इस बात को। अनिल तुम जाओ।
असफंद मलिक ने हाथ के इशारे से अनिल को जाने का कहा। वो मामला मज़ीद तवील में डालने के हक में नहीं थे।
नहीं अनिल, तुम बता कर जाओगे, तुमने झूठ क्यों बोला था?
रूबी ने नाक फुलाकर दांत पीसते हुए फिर से सवाल दोहराया।
मैम, मैंने झूठ हरगिज़ नहीं बोला। उनकी फ़्लाइट थी कल, नई फिल्म की शूटिंग चाइना में है, मगर कल मीटिंग में दारान की झड़प हो गई, हार्वी की फिल्म छोड़ आया वो।
अनिल वसाहत देते हुए बार बार नाफहमी के शिकन उभारे असफंद मलिक की तरफ देख रहा था।
क्या हार्वी वाइनस्टाइन इतना बड़ा प्रोजेक्ट छोड़ दिया?
बुरहान ने एकदम पूरी आंखें खोले मुतग़य्यिर लहजे में दोहराया।
जी बस वो कल हार्वी ने चंद मज़ीद मनाजिर का इजाफ़ा कर दिया फिल्म में, तो दारान से इख्तलाफ हुआ, उसी पर झड़प हुई और दारान गुस्से में सब छोड़ आया।
अनिल ने मुतवाज़िन लहजे में सारी बात वाज़ेह की। असफंद मलिक के चेहरे पर तफ़क्कुर के तास्सुरात रकम हुए।
मतलब क्यों?
वजह? ऐसे क्या मनाजिर थे? दारान इतना बड़ा प्रोजेक्ट कैसे यूं छोड़ सकता है? अभी तो कोई और पेशकश भी नहीं है।
असवंद मलिक ने भनवें इकट्ठी किए तशवीश ज़ाहिर की।
वो कार्ला के साथ बेडरूम बोल्ड सीन है कुछ।
अनिल ने गहरी सांस लेते हुए वजह बताई। बुरहान बेहासा उमड़ आने वाला कहका न रोक सका। खाने के हॉल में अब उसका बुलंद बांग कहका गूंज रहा था। रूबी भी मुस्कुराहट दबा रही थी, जबकि असवंद मलिक संजीदा थे।
अजीब फट्टू दिमाग है दौरान का। कार्ला के साथ ऐसा सीन करने से कौन मना कर सकता है?
बुरहान ने बामुश्किल अपनी हंसी पर काबू पाते हुए हैरत ज़ाहिर की।
Burhan, just stop it.
Malik Aswand ने गुस्से से उसके किए के तमस्सुर पर उसे डपटा और फिर परेशानी से अनिल की तरफ मुतवज्जह हुए।
लेकिन ये तो हार्वी प्रोडक्शन से एडवांस भी ले चुका है।
मलिक असवंद ने परेशान लहजे में कहते हुए पेशानी सहलाई। वो इतने भी बेखबर नहीं थे दारान से। उसके हर अगले कदम की उनको खबर होती थी, इसलिए वो अनिल से भी बिल्कुल बिगाड़ना नहीं चाहते थे।
वो वापस करने का हुक्म दे चुका है दारान।
अनिल ने कंधे उचकाए।
तो अब ये तो बहुत बड़ा नुकसान कर रहा है जज्बाती लड़का।
मलिक असवंद ने लब भींचे और थोड़ी को सहलाते हुए परेशानी ज़ाहिर की।
जी, वही समझाने आया हूँ। इसीलिए हार्वी कल रात से फ़ोन कर रहा है। अब देखता हूँ दारान क्या कहता है इस बारे में।
अनिल ने लब भींचे अपनी आमद का सबब बताया। बुरहान ने नाक चढ़ाई और सर नीचे प्लेट पर झुका दिया। रूबी ने पहलू बदल कर पहली बार गुफ्तगू में अपना हिस्सा डाला। फजूल का भरम दिखा रहा है। वैसे तो कहता है उसका कोई मज़हब नहीं है, तो फिर ऐसे मनाजिर करने के लिए ऐसे नखरे क्यों दिखा रहा है जैसे उससे बड़ा पारसा कोई नहीं। रूबी का लहजा नफरत आमेज़ था।
अनिल, अपने दोस्त को समझाओ, ये सब सीन डिमांडिंग है। ऐसे ही इनकार करता रहेगा तो कल कोई पूछेगा भी नहीं।
बुरहान कहाँ पीछे रहने वाला था। तमस्सराना मुस्कुराहट सजाए कहा। अनिल उसकी बात पर बेख्तियार मुस्कुराया।
हम्म, दुरुस्त कहा आपने बुरहान सर। अगर उनका करियर ख़त्म हुआ फिर तो आपका।
अनिल ने बात को अधूरा छोड़ा। डाइनिंग हॉल में दाखिल होती रोज़ीन अब पास आकर अनिल की तरफ मुतवज्जह थी। अनिल सर, आपको सर कमरे में बुला रहे हैं। रोज़ेन ने निगाहें झुकाए मोअद्दबाना इतला दी। अनिल ने इस बात में सर को जंबिश दी और कदम दारान के कमरे की तरफ बढ़ा दिए।
इसका दिमाग भी दारान ने चढ़ा रखा है, वरना ये है क्या ब्लडी।
बुरहान ने नखूत से नाक चढ़ाई और दांत पीसते हुए अनिल की पुश्त को घूरा।
बुरहान, कूल डाउन। तुम्हें कितनी दफ़ा कहा है तुम दौरान के मामले में कुछ भी मत बोला करो। और अनिल ने गलत कब कहा? ये जो टीवी सीरियल में छोटे मोटे रोल मिल रहे हैं ये उसी की मरहून मिन्नत है।
मलिक असवंद ने संजीदगी से सच उगल कर टोस्ट मुंह में रखा।
नहीं, मेरा अपना टैलेंट है। पता नहीं किस दिन ये दारंग का लेबल मुझ पर से हटेगा।
बुरहान तंग कर दोनों हाथ मेज़ पर मारता अपनी जगह से उठा। कुर्सी को एक तरफ करता वो गुस्से से डाइनिंग हॉल से बाहर जा रहा था।
बुरहान, रूबी ने बेचैनी से उसे पीछे से पुकारा। नाश्ता भी नहीं करके गया। आप भी ना, क्या ज़रूरत थी ये बेपरकी की आंकने की? रूबी ने तेवरी चढ़ाए मलिक असफंद को घूरा। उन्होंने तासुब से सर को दाएं बाएं हिलाया और गर्दन झुका दी। अनिल ने आहिस्तगी से कमरे के दरवाजे पर दस्तक दी और उसी लम्हे अंदर से भारी आवाज़ उभरी। वो दरान के कमरे के दरवाजे के सामने खड़ा था।
आ जाओ।
नींद की खुमारी में लिपटी आवाज़ थी, मतलब वो अभी उसके आने पर ही बेदार हुआ था। अनिल ने दरवाज़ा खोला और कमरे में दाखिल हुआ। वो अपने सफ़ेद नाइट गाउन में मलबूस कमरे में मौजूद सोफे पर बैठा था। बिखरे बाल, हल्की सी सोजिश लिए अध खुली आंखें, वो निगाहें मोबाइल स्क्रीन पर जमाए भनवें इकट्ठी किए खुद को मसरूफ़ ज़ाहिर कर रहा था। पोशीदा कमरा किसी और ही दुनिया का मंजर पेश करता था, जो अंदर दाखिल होने वाले को एक शहर में जकड़ लेता था। दारान नीले रंग का दीवाना था, इसीलिए पूरा कमरा सफ़ेद और हल्के नीले रंग का इम्तज़ाज लिए हुए था। सफ़ेद फर्श, सफ़ेद दीवारें, बस एक दीवार जिस पर होम थिएटर स्क्रीन नस्ब थी, वो सफ़ेद और नीली धारीदार डिज़ाइन पर मुश्तमिल थी। हल्के नीले रंग के पर्दे और एक तरफ की दीवार में रेलिंग्स सूरत खुलता दरवाज़ा, जिसके पीछे स्विमिंग पूल और सामने समंदर का सारा मंजर, स्याह क्राउन वाला बेड, उसके आगे लगा लेदर का काउच, एक तरफ लगे सफ़ेद पोशिश किए नीले धारियों वाले सोफे, उनके आगे रखा बड़ा सा स्याह शीशे का चौकोर मेज़, बाकी कमरे में मौजूद पेंटिंग्स और सजावटी गुलदान, हत्ता कि सिगरेट की ऐश ट्रे तक नीले रंग की ही किसी एक हालत में मौजूद थी। गो के इस कमरे को देखने वाले की आंखों को पुरसुकून एहसास बख्शता था। अनिल भी हमेशा की तरह आकर पहले उसके कमरे को नज़र भर के ज़रूर देखता था। वो खुद चाहे अपना हुलिया ऐसे ही बिखरे बाल और लापरवाह सा रखता, मगर बाकी उसकी हर चीज़ से उसका सलीका और आला ज़ौक़ झलकता था।
हेलो बडी।
अनिल ने मोहब्बत से हेलो के साथ दोस्ताना मुस्कुराहट लबों पर सजाई। अनिल अब उसके पास सोफे तक पहुंच चुका था, पर वो ताहन्नुज़ मोबाइल पर सर झुकाए हुए था। अनिल जानता था, वो पहले से जानता है कि वो क्या बात करने आया है, इसलिए उसके मुतवज्जा हुए बिना उससे अब बात शुरू कर देनी चाहिए।
दारान, हार्वी फ़ोन कर रहा है बार बार।
अनिल ने सीधी बात की।
तो मत उठाओ।
झुके सर के साथ ही सपाट लहजे में मुख्तसर जवाब दिया।
दारान, मत करो ऐसा, तुम जानते हो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है।
अनिल अब उसके कहे बिना उसके दाईं तरफ वाले सोफे पर बुर्जुमान हुआ।
सो व्हाट?
फिर से वही मुख्तसर जवाब। मुख्तसर, मुख्तसर, मुख्तसर। वो बोलने में इतनी कंजूसी करता था कि अनिल कभी कभार सोचता था कि वो उससे इतनी कम बात करता है तो बाकी लोगों से क्या बात करता होगा।
क्या यार, सब सब कर रहे हैं ऐसे सीन आजकल। इसके बिना कौन फिल्म देखता है? मुझे ऐसा लगता है तुम ज़्यादा ले रहे हो इस बात को।
क्या है, बस तीन चार मिनट का एक सीन ही तो है।
अनिल ने सोफे के हत्थे पर कोने अटकाए हाथ को हवा में उठाए वसक से कहा। वो उसे कायल कर रहा था जो कल हार्वी की एक्शन फिल्म की नीम बरहना मनाजिर करने से इनकार कर आया था।
सब करते होंगे, मगर दारंग नहीं।
बेतासुर सख्त लहजा, मोबाइल पर झुके चेहरे के साथ ही बस एक आईब्रो उठाए गुस्सीली निगाह सामने बैठे अनिल पर डाली। अनिल ने लब भींचे, सर को आसमान की तरफ उठाया और गहरी सांस ली। वो जब ऐसे दिखता था तो अपने फैसले के अटल होने का सबूत देता था और जब वो ढीठ हो जाए तो फिर तो उसका अनजान बाप भी ज़ाहिर होकर उसे उसके लाहे अमल से नहीं हटा सकता था। वो पैदाइशी ज़िद्दी नहीं था, उसे ज़िद्दी बना दिया गया था।
दारान मेरे भाई, मेगा प्रोजेक्ट है। सोच ज़रा, हार्वी की फिल्म, फिर को स्टार कार्ला। चलने से पहले ही सुपर हिट है ये। लिखवा ले मुझसे कहीं भी, एक छोटे से सीन के लिए क्यों इतना भाव खा रहा है?
इल्तिजाई लहजे में वो अब दारान की मिन्नत समाजत और लालच देने पर उतर आया था।
वो छोटा सा सीन है, लेकिन मुझे हज़म नहीं।
सपाट लहजे में वही ढीठ जवाब। दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई, दोनों ने एक साथ निगाह उठाई।
कम इन।
दारान ने रोबदार आवाज़ में अंदर आने की इजाज़त दी। उसकी आवाज़ का रोब और भारीपन उसकी शख्सियत के ऐन मुताबिक था, मगर उसके लहजे में हमेशा बेज़ारी का अंसर घुला रहता था। दरवाज़ा हल्की सी चिड़चिड़ाहट लिए खुला। रोज़ेन मशरूब की ट्रॉली लिए कमरे में दाखिल हुई। वो सुबह का आगाज़ ताज़ा जूस से करता था, लेकिन जूस के फ़ौरन बाद सिगरेट उसका सारा असर ज़ाइल कर देती थी। कुछ चीज़ें उसकी ज़िंदगी में लाज़िम व मुल्ज़िम थी। नहार मुँह जूस, तीन घंटे जिम, तैराकी, सिगरेट और अनिल यूसुफ।
सोच ले, ज़्यादा अकड़ में तुम्हारा ही नुकसान ना हो जाए। कार्ला के साथ फिल्म मिलना आसान नहीं।
अनिल ने ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए उसे छेड़ा। वो दारान की संजीदगी को ख़त्म करना चाहता था। रोज़ेन अब ट्रॉली से उठाकर मशरूब मेज़ पर सजा रही थी। वो उर्दू नहीं जानती थी, इसलिए उन दोनों की गुफ्तगू उसकी मौजूदगी में भी जारी थी।
कार्ला हो या एंजेलिना, इनकार है।
आगे होते हुए हाथ के इशारे से रोज़ेन को मना करके जूस का ग्लास खुद उठाया। उसी तरह हाथ के इशारे से अनिल को भी ग्लास उठाने का कहा। अनिल ने आगे होकर ग्लास उठाया। रोज़ेन अब कमरे से बाहर जा रही थी। ताज़ा संतरे का जूस फरहत बख्श एहसास दे रहा था।
ठीक है, मतलब तुम ज़िद के पूरे हो। अच्छा, अगर वो कहे कि मैं सीन में रद्दोबदल कर देता हूँ फिर?
अनिल ने जूस का घूंट लिया और सीधा हुआ। दूसरी तरफ वो जूस ख़त्म करने में मसरूफ़ था। उसकी बात को अनसुनी किए या शायद जवाब देने के मूड में नहीं था।
कुछ तो जवाब दो। अगर मैं हार्वी से कहूँ कि वो मनाजिर में कुछ तब्दीली कर दे तो फिर?
अनिल ने आबरू चढ़ाए, जवाब तलब निगाहें उस पर गाड़ी। वही खामोशी। अब जूस का दूसरा ग्लास भरा जा रहा था। अनिल ने निगाहें उसके मजबूत बाजुओं पर अटकाईं।
और तुम्हें पता है हार्वी क्या कह रहा है? वो ये कह रहा है कि तारंग अपने मज़हब की वजह से कर रहा है ये सब।
अनिल ने आहिस्तगी से बात मुकम्मल की और लब भींचे। पता था अब की बार वो ज़रूर बोलेगा। दारान ने चौंक कर निगाह उठाई। पेशानी पर चार रगें उभरी थी। जबड़े ज़ब्त करने की वजह से एक दूसरे में पेवस्त नजर आए।
सफ़ेद रंगत एकदम से गुस्से में सुर्ख होने लगी।
मेरा कोई मज़हब नहीं है।
कराहत लहजा मुख्तसर जवाब। ग्लास मेज़ पर रखा और मेज़ पर पड़ा सिगरेट केस उठाया। हल्के नीले रंग का सिगरेट केस उसकी मज़बूत उंगलियों में घूमता, उसके अंदरूनी इज़्तिराब की निशानी।
दौरान कह देने से कुछ नहीं होता। तुम मुसलमान हो, इस हकीकत को मत झुठलाया करो। और तुम जानते हो, अब एक्शन फ़िल्मों में भी ऐसे दो चार सीन होने लाजमी जुज़ बन गए हैं। मार्केट में डिमांड है इस सब की। अगर तुम आए दिन इस बात को लेकर फिल्म्स छोड़ते रहे तो प्रोड्यूसर्स तुम्हें साइन करना छोड़ देंगे।
अनिल ने तेवरी चढ़ाई उसे समझाने की कोशिश में अब की बार सख्त लहजे में आने वाले वक्त से खबरदार किया।
बुरहान के अल्फाज हैं ये।
दौरान ने फ़ौरन सिगरेट का कश लगाकर उंगली हवा में उठाए कहा। अनिल ने चौंक कर उसकी तरफ़ देखा। अभी कुछ देर पहले नाश्ते की मेज़ पर वाकई ही बुरहान का कहा गया जुमला था जो उसके ज़हन में पेवस्त हुआ था।
सारी इंडस्ट्री जानती है दारंग की फ़िल्म किस बुनियाद पर हिट होती है। मुझे अपनी फ़िल्म को सुपरहिट करने के लिए इन चीप मनाजिर की हरगिज़ ज़रूरत नहीं। लोग मेरी सूरत और मेरी फ़ाइट देखने आते हैं, जिस्म नहीं। और रही बात जिस्म की, तो इसके लिए फ़ीमेल एक्ट्रेस बहुत होती हैं।
वही ठहरा बेजार मगर मुतवाज़िन लहजा। सारी गुफ्तगू में ये उसकी सबसे लंबी बात थी। अनिल जो उसे टिकटिकी बांधे देख और सुन रहा था, गहरी सांस बाहर उंडेलते हुए सोफे के हत्ते पर बाजू फैलाए और पुश्त थके अंदाज से पीछे टिका दी।
ठीक है, मैं हार्वी को तुम्हारा आखिरी फैसला सुना देता हूँ। अगर वो मनाजिर तब्दील नहीं करता तो फिर उसे एडवांस वापस कर देते हैं।
अनिल ने कंधे उचकाकर बात ख़त्म की।
असूलन तो एडवांस वापस करना भी नहीं बनता।
धुआँ हवा में छोड़ते हुए कहा। अनिल ने उसे हैरत से देखा। अब वो ज़ेर लब तमस्सराना मुस्कुराहट सजाए उसकी तरफ़ देख रहा था। सब्ज़ी माइल गहरी पुतलियाँ, वो सच कह रहा था। लोग उसकी सूरत और फाइट देखने को आते थे।
उसने धोखा दिया है। स्क्रिप्ट में ऐसे कोई सीन नहीं थे। उसने अब क्यों ऐड किए जब हम शूटिंग पर जाने वाले थे? मैंने स्क्रिप्ट पर फिल्म साइन की थी, इसी एडवांस उसी बेस पर है।
सख्त लहजे में अपना मौक़िफ़ पेश किया। अब की बार अनिल भी कोई जवाब नहीं दे सका, बस उसे देख कर रह गया। फिर एकदम से सोफे पर से उठा, जेब से मोबाइल निकाला।
ठीक है, मैं यहीं हूँ, तुम फ्रेश हो जाओ। मैं हार्वी से राब्ता करता हूँ।
अनिल ने अंगूठा घुमाकर मोबाइल स्क्रीन को खोला।
नहीं, वो खुद राब्ता करेगा, तुम नहीं करोगे। रोजीन को कहता हूँ नाश्ता लगवाए तुम्हारे लिए।
नाक चढ़ाकर कहा। आगे होकर मेज़ पर पड़ा कॉर्डलेस उठाया।
नहीं, नाश्ता करके आया हूँ, तुम बस जल्दी रेडी हो जाओ, मैं बाहर वेट कर रहा हूँ।
अनिल ने मुस्कुराकर नाश्ते से इनकार किया, कदम बाहर की तरफ बढ़ा दिए। हार्वी से राब्ता तो उसे ही करना था। कुछ आवाज़ें थीं जिनकी मदम बाज़गश्त जो पहले मक्खियों की बुनबुनाहट सूरत सुनाई दे रही थी, अब वाज़ेह होने लगी थी। उसने आंखों को खोलने की कोशिश की, जिसके बायस सर में शदीद तकलीफ़ का एहसास हुआ। ऐसे जैसे सर किसी शिकंजे में जकड़ा हुआ हो। आंखों के पपोटे सूजे होने के बायस आंखों पर वज़न महसूस हो रहा था। उसकी आंखों की ऊपरी जिल्द नीली हो रही थी। जिस्म ठंड के बायस अकड़ाहट लिए हुए था। वो दाईं करवट लकड़ी के बने फर्श पर लेटी हुई थी और करवट के बायस जिस्म का ऊपरी हिस्सा बर्फ़ हो रहा था। आहिस्तगी से शदीद सर दर्द को बर्दाश्त करते हुए जबड़े भींच कर आंखें ज़बरदस्ती खोली। कितनी ही पलकें टूटने की तकलीफ़ के बायस मुंह खुल गया। पलकें माथे से बहने वाले खून के सबब आंखों के निचले हिस्से से चिपक गई थीं। अब जब ज़बरदस्ती उनको खोला तो पलकें चिपक कर टूट गई थीं। आंखें खुलते ही सब वाज़ेह हो गया। वो उसी लकड़ी के बने छोटे से टरपेनुमा कमरे के फर्श पर लेटी थी, जहां वो पिछले दो दिन से कैद थी। उसे लाविया में आए आज तीसरा दिन था। आहिस्तगी से गर्दन मोड़कर खिड़की की तरफ देखा, वहाँ अब लकड़ी के तख्ते लगाकर कील ठोंक दिए गए थे। इतनी ठंड में भी गले में कांटे चुभने जैसा एहसास हुआ। लबों के किनारे पर खून मुंजमद था। कल रात का सारा मंजर निगाहों में घूम गया। हाथ को फर्श पर रखकर कोहनी के बल ऊपर उठी। उस छोटे से कमरे में एक लकड़ी के पलंग, जगह जगह मकड़ी के बने जालों, मट्टी और उसके कपड़ों के अटैची के सिवा कुछ नहीं था। उठकर बैठ चुकी थी। बाहर से आती आवाज़ें अब वाज़ेह हो रही थीं। एक आवाज़ तो ली ताओ की थी, जबकि दूसरी आवाज़ किसी अनजान मर्द की थी। वो ली ताओ पर चीख रहा था। वो लड़खड़ाते हुए बामुश्किल उठी। घुटनों पर खून जमा हुआ था। सफ़ेद नाइटी जगह जगह से खून से लथपथ थी। जिस्म सर्दी के बायस अकड़ रहा था। वो अब आहिस्तगी से कदम उठाती कमरे के दरवाजे के पास आई और लकड़ी से बने उस टूटे फूटे दरवाजे में मौजूद अनगिनत सुराखों में से एक सुराख पर आंख की पुतली टिका दी। दूसरी तरफ का मंजर साफ वाज़ेह था। वही मैला कुचैला छोटा सा हॉल नुमा कमरा, जिसमें दो कुर्सियाँ और उनके बीच एक मेज़ थी। एक तरफ एक लोहे के मेज़ पर चूल्हा और कुछ गंदे बर्तन पड़े थे। दीवार पर जगह जगह खूंटियों पर कपड़े लटक रहे थे। कमरे के वस्त में उस रात जिस आदमी की टांग में कांटा चुभोकर वो भागी थी, वो ली ताओ का गिरबान थामे खड़ा था और चीनी ज़ुबान में उस पर चीख रहा था।
मेरा सारा पैसा वापस कर, एक एक पाई जो मैंने पाकिस्तान से भिजवाए थे वो भी।
वो आदमी घुर्रा रहा था। ली ताओ बार बार आंखें मीच कर उसके अताब से बचने की कोशिश कर रहा था।
मेरी बात सुनो, सिर्फ तुम्हारी वजह से बीवी होने के बावजूद मैंने आज तक उसे हाथ तक नहीं लगाया। तुम्हें बिल्कुल अनछुई लड़की चाहिए थी, छोटी उम्र और और
ली ताओ उसे कायल कर रहा था या वजाहत दे रहा था, मगर उसने उसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही ली ताओ का गिरबान दबोच कर उसे हवा में मुअल्लिक कर दिया। ली ताओ के पाँव अब फर्श से चंद इंच की ऊंचाई पर हिल रहे थे और शक्ल सांस बंद होने की वजह से सुर्ख हो रही थी।
मेरे किसी काम की नहीं, वो चाहे अनछुई है, वो डाइन है, लड़की नहीं है। देखा नहीं कल रात मेरा क्या हाल किया उसने। तुम मेरा पैसा वापस करो, मुझे नहीं चाहिए वो।
आदमी ने दांत पीसते हुए ली ताओ की पेशकश ठुकरा रहा था। ली ताओ अपने दोनों हाथों की मदद से उसके हाथों की गिरफ्त कम करने की नाकाम सही कर रहा था।
तुम तुम एक और ट्राई करो। बहुत मारा है कल उसे मैंने, आज चू भी नहीं करेगी। तुम ही पहले हो जिसको वो पेश हुई है।
ली ताओ बामुश्किल बोलते हुए उसे पुचकार रहा था। दरवाजे के बाहर आंख की स्याह पुतली में खौफ के साए लहराए थे।
नहीं, मुझे नहीं चाहिए, मुझे मेरे पैसे चाहिए बस।
वो तैश में चिल्लाया।
ओके ओके, मैं कुल उसे शहर भेजने जा रहा हूँ, तुम्हें परसों पैसे मिल जाएंगे।
ली ताओ हाथ जोड़े उससे मोहलत मांग रहा था।
हर हाल में, नहीं तो वही कांटा अब की बार तेरे अंदर घुसा दूंगा, समझा?
उसने झटके से ली ताओ को छोड़ा। वो लड़खड़ा कर पीछे कुर्सी से टकराया। आदमी अब गुस्से से उसे घूर रहा था, जबकि ली ताओ ज़मीन पर लेटा सांस बहाल करता हुआ खांस रहा था। उस आदमी ने घूर कर आखिरी निगाह ली ताओ पर डाली और फिर लंगड़ाता हुआ घर के बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। यकीनन कल रात कांटा चुभने की बायस उसे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो गई थी, क्योंकि उसने ना सिर्फ कांटा उसकी रान में गाड़ा था बल्कि उस पर अपना पूरा वज़न डाल दिया था, जिसके बायस वो उसकी जिल्द के अंदर गहराई में पेवस्त हुआ था। वो अब भी यूं ही आंख टिकाए बाहर का मंजर देख रही थी कि अचानक ली ताओ के दरवाजे की तरफ देखने पर टपक कर पीछे हुए। खौफ की लहर ठंड से अकड़े जिस्म में सरायत करने लगी। कदमों की चाप अब दरवाजे की तरफ आ रही थी। दरवाज़ा धाड़ की आवाज़ से खोला। वो जो पलंग पर बैठी थी कांप कर पीछे हुई। ली ताओ तिल मिलाकर उसकी तरफ आया और उसे बाजू से खींचकर ज़मीन पर पटका। वो कराह गई।
पता है मेरा कितना नुकसान किया तूने? वो इस गांव का सबसे अमीर आदमी था, उसको अनछुई लड़की देने का पैसा लिया था मैंने।
ली ताओ उसके सर पर खड़ा चीख रहा था। वो तो बस तेज तेज सांसें ले रही थी। ली ताओ को उसके घूरने पर मज़ीद गुस्सा आया और फिर उसने उस पर टांगों की बरसात शुरू कर दी। वो बाहर होने वाली सारी तज़लील का बदला अब उससे ले रहा था। उसने टांगों को समेट कर पेट से चिपका लिया। ली ताओ के पाँव अब टांगों पर और कमर की हड्डियों पर लग रहे थे। वो मुसलसल टांगें मारते हुए चीख रहा था।
और तुमने क्या हाल किया उसका कल? अब मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं।
उसने तैश से मुट्ठियाँ भींची। गुस्से में कांपते हुए वो अब उसके बालों को अपनी मुट्ठी में दबोच चुका था। वो चेहरा झटका देकर ऊपर किया। वो तकलीफ और खौफ से कांप रही थी।
तुझे ये सब करने में बहुत मसला है ना? अब देखना ये जिस्म जिसे तू छूने भी नहीं देती, क्या हाल होता है इसका।
वो बार बार उसी कर्टन को झटके दे रहा था।
तुम्हारे सारे अज़ा एक एक करके निकाल कर बेचे जाएंगे।
वो उसकी आंखों में आंखें गाड़े घुर्रा रहा था। बाल छोड़कर अचानक अपनी जगह से उठा और लंबे लंबे डाक भरता हॉल में पड़े मेज़ तक गया। वहाँ से एक प्याली उठाई और उस तक वापस आया। वो तकलीफ से कराहते हुए उसे बार बार आंखें खोल कर देख रही थी।
खाना खाओगी? भूख लगी है।
उससे चंद कदम के फासले पर खड़े हुए सजाइया पूछ रहा था। भूख से तो वाकई बहुत बुरा हाल था। चेहरा ऊपर उठाया। ली दाओ ने एक झटके से हाथ में पकड़ी प्लेट फर्श पर फेंक दी। प्लेट नीचे गिरते ही उसमें मौजूद सारे नूडल्स ज़मीन पर ढेर हुए। वो कहका लगाते हुए घुटनों के बल नीचे उसके बिल्कुल सामने बैठा।
खाओ खाओ।
बालों से उसका चेहरा पकड़कर नूडल्स के ढेरों पर रख कर दबा दिया। वो नूडल्स पर उसका चेहरा मसल रहा था। वो बिलबिला उठी और पूरी कुव्वत लगाकर चेहरा ऊपर करने की कोशिश की, मगर तीन दिन से भूखे रहने की वजह से नकाहत बढ़ गई थी। चंद सेकंड्स के बाद ली दाओ ने झटका देकर उसका चेहरा ऊपर उठाया और बुलंद उबांग कहका लगाया। चेहरे पर जगह जगह नूडल्स चिपके हुए थे।
तुम्हारे बाप को पैसे दिए हैं मैंने, अब तुम मेरी मलकियत हो। चाहूँ तो चमड़ी बेचूं, चाहूँ तो अज़ा। वापस नहीं जाओगी तुम, समझी?
वो पूरे दांत वाज़ेह किए चीख उठा। वो उसकी टूटी फूटी बातें समझ पा रही थी। वो शायद उसे अब आगे कहीं बेचना चाहता था। वो एकदम अपनी जगह से उठा और बाहर निकल गया। दरवाज़ा फिर से बंद हो गया। वो जल्दी से उठी और पागलों की तरह ज़मीन पर गिरे नूडल्स उठाकर खाने लगी। आंखों से लगातार आंसू जारी थे। वो मुट्ठियां भर भर कर नूडल्स मुंह में डाल रही थी। इस वक्त ज़ख्मों की तकलीफ नहीं, भूख का एहसास गालिब था। सूरज ग़ुरूब होने को था और कराची में शाम अपने साए फैला चुकी थी। लाइन्स एरिया की इमारतें भी अब अंधेरे में डूबने को तैयार थीं। जोफ्त, जोफ्त, जोई ने ऊंची आवाज़ में पुकारा। वो फ्लैट की इमारत के सामने मौजूद मैदान के गेट पर खड़ी थी। दोनों हाथ कमर पर धरे, हल्के जर्द रंग के जोड़े में मलबूस, वो मामूल से ज़्यादा गहरी रंगत की लग रही थी। पनवें इकट्ठे किए और आंखों को चुंदी किए। ये गोल मैदान था जिसके मुख्तलिफ अतराफ़ में चार दरवाजे थे। ये तमाम इमारतों का मुश्तरका मैदान था जहाँ तमाम इमारतों के फ्लैटों में रिहाइश पज़ीर बच्चे खेलते थे। वो जोहुत को पुकारती अब मैदान में लगे लोहे के गेट से अंदर दाखिल हो रही थी। मैदान में अनगिनत छोटे बड़े लड़के मुख्तलिफ खेल खेलने में मसरूफ़ थे। वो इर्द गिर्द छः साला जोहुत को खोजने के लिए निगाहें घुमा रही थी जब अचानक दरख्त के नीचे मौजूद बेंच पर निगाह थम गई। वो शायद वही लड़का था जिसे उस दिन उसने और सुनैना ने बालकनी से देखा था। वो आज भी खामोश सर झुकाए बैठा था। इर्द गिर्द खेलते तमाम बच्चों और लड़कों से बेनियाज उम्र के लिहाज से वो उन्नीस बीस साल का लग रहा था।